बले ही आज एक बार फिर इर्धन यानि पेट्रॉल डीजल के दाम नहीं बड़े हो लेकिन ताजा वेश्विक स्थितियों के मद्दे नजर इतना तै हैं कि आगे इर्धन के दाम और बढ़ेंगे यूकरीन पर हमले के बाद रूस पर थोपी गए अमेरिकी प्रतिबंदों से कच्चे तेल की आपूर्ती पर गंभीर दबा पड़ा है भारत भी इससे अच्छूता नहीं है हाला कि अमेरिकी प्रतिबंदों से भारत इस मामले में काफी हद तक बचा हुआ है वे रूस से रियायती दरों पर तेल ले रहा है लेकि प्रतिबंदों की वज़े से तेल के ट्रांस्पोर्टेशन में समस्या आ रही है इस फेल में भारत साओधी अरप की दिगज कंपनी एरामको से तेल खरीदने जा रहा है ऐसे में विशेशगय आलशंका जता रहे है कि मई में पेट्रॉल डीजल की कीमते और रुला सकती है मांगा पूर्टी की समिकरंट से ही जाहिर है रूस पर प्रतिबंदों से अंतरास्चे बजार में कच्च तेल खासा महेंगा हो गया है इसी वज़े से घरेलू इस तर पर भी पेट्रॉल डीजल की कीमते लगातार बढ़ रही है अब ये बढ़ोतरी मई में भी जाली रह सकती है इसकी प्रमुक वज़े यही है कि देश की दो प्रमुक तेल विपरंट कंपनी साओधी की एरामको से कम कच्च तेल खरी देंगी जब तेल मिल रहा है तो फिर कीमते कैसे बढ़ेंगी इसकी वज़े ये है कि साउदी एरामको ने हाल ही में एशिया के लिए कच्चे तेर की कीमतों में बढ़ोत रिखी है इसे एशिया के विविन शेत्र में कच्चे तेर डिकॉर्ड स्थर पर पहुँच गया है वित मंत्राले ने भी गुरुवार को संके दिये हैं कि केंद सरकार सस्तर तेल खरीदने के लिए सबी संभावित विकल्पों की तलाश कर रही है एक उच्चे सरकारी अधिकारी के मुताबिग महेंगे कच्चे तेल से आर्थिक विकास प्रभावित हो सकता है यदि कच्च तेल की कीमते एक महिने तक 110 से 120 डॉलर की नीचे रहती हैं तो महि Margay में तेल इजाफ़ा होगा महीं फरवरी मार्च में भारत ने ऑस्तम 19.3ड प्रति बैरण महिने खड़ीदा है खरीदे जाने वाले कच्चे तेल की कीमत फरवरी में 90 से जादा डॉलर के मुकाबले मार्च में बढ़कर 113.40 डॉलर प्रती बैरल पर पहुच गई है अब मई में इनके और बढ़ने की आशंका जताई जा रही है Bureau Report Market Times TV